तो ना यह एक्सिस पर लाए करें चाहिए एक विटोरियल पॉइंट है पर्पेंडिगुलर भाई सेक्टर पर नहीं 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 है तो अब इसको कैसे करें तो गई कहां चला गया भाई जब दिखाओ का है कायब कर दिया तो देखो कोई करेंगे रहें को माइस क्यों था यह फिर यह से दिस्ट्डेंस देको फिर से अन्याश्री इसकी विज़े से फिल्ड कॉन से पॉइंट पर इसकी वेसे फिल्ड कॉन से पर पर आंसर आ जाएगा लेकिन इतना बड़ा हम नहीं करेंगे देखो कैसे करेंगे इसको सर माइनस से पॉजिटिव यह किसकी डिरेक्शन होती है अब इस पॉइंट को पी बोल दिया डाइपोल मुमेंट को भी बोल रहे हैं तो इसको कुछ और बोल दो इसको पॉइंट एब राइट ऐसे कंफूजन सब्सक्राइब अब एक बात मेरे को समझ नहीं आ रही सर अब क्या करने वाले वाब कोई बात नहीं यह पी है तो अगर कि अगर कि एक एक एंगल पर है किसी एक एंगल के इस हौज मित क्तिटा डिग्री अंगल अ कि के कि पोइंट के लिए देख हौँब सब्सक्राणओ बो हुड़ा और फिर सीधा चलो तब कहां पहुंचोगे तब कहां पहुंचोगे बच्छे एपर पहुंचोगे क्लियर है क्या जिसका माइक ओन है उफ कर लो प्लीज चलो तुसर अब इत्बाव बताओ यह पूरा डाइपोल देख रहा हूं यह पी है इसके दो कंपनेट हो जाएंगे क्य और इसके बिल्कुल प्रपेंडिकुलर एक और ले लेता हूं यह क्या हो जाएगा पी पी साइन दीता सर एप एपॉइंट देखना एक बड़ी एपॉइंट क्या पहले तो यह बात बताओ क्या यह सही लग रहा है तुमें कुछ इसमें गड़बड ही लग रही है समझना रही है क्या यही चीज समझ लो यही चीज समझ लो कि हम नाम तोर पर हम ऐसे करते हैं क्योंकि सब बच्चों को यही रहाद रहता है कि यहां पर जो होगा थीटा यह रिजाव यहां होता है लेकिन यहां पर यह में पहले से खिआ पर रहे है और इजोंटल में दिखे रहा है ऐख कोता रिजॉटर कर रहे हो तूं लुग कंदर एक इसा होता इसको तो रिजॉल कर देते لا two एक Turbo करने के लिए यह कुछ थीटा यह क्या हो जाता ऐसा ही करते न इस अब यह हो कर करकते ऊटना यहां आयँ जहा ए अब थीटा कहा है यहां है कि मैं करते करते रुखा हूं ध्यान से देखो इसलिए अब इसका कंपोनेंट करो एक ओसीटा कहा होगा जो थीटा के यह लोंग है थीटा यह है न यह क्या होगा बच्छे मेरा ए है कॉस्च और और साइम टाओगा इसके बिल्कुल यह को सिता और यह साइम ठीटा फोले हुआ है इसका पर देंगा विश्कर परपेंडिकुलर कुछ ऐसा नहीं बनेगा युस सर्थ अपsy कापरपेंडिकुलर कुछ ऐसा ही बनेगा सफ किसी को कुछ भी इशू है तो मेरे से पूछ लिए पका सब को अब तु मुझे खुद बताओ पी को सिटा कहा होगा यह वैला यह वाली लाइन और पी साइन टिटा कहा होगा सर्थ नीचे को अपर पेंडिकुली में डन क्या अब खतम हो गया एक कोशन यह डेरिवेशन खतम हो चुगी है यही जो में पोइंट था सिरफ यही था अब तुम्हें हलवा लगे गाई है हां गोटम बोलो जैसी का बोलो यह कॉंस्टिटोर असाइन थी तो नहीं होगा ने यह तो सिरफ पॉइंट है एक एक पॉइंट है हम किसको रिजोल कर रहे हैं यहां पर पी को पी को पी को पी के उपर बैक्सर लगना साथ बिलकुल बिलकुल लगी यह बिलकुल लगेब डॉयक्सिन वैक्रें टनि अके जहांęt नहीं लगाया तो लगा लेना पी बात करिया ना इसके दिए सेतरों धिटे मंचम कसटीटा अब यहां से आग्यूड धियान से लिगि अब मैंने आपको हमेशा जाद रखा करो जिस चीज को तुमने रिजॉल कर दिया उस चीज को भूल जाओ और एक्जामपल यहां किसको रिजॉल कर रहे थे इधर एक को भूल जाओ क्योंकि एक विटो कंपोनेट आ गए ना भूल जाओ अब क्या रहे तुम्हारे पास एक वोस्थीटा और ए उसको रिजॉल करें अब किसके कंपोनेट किये थे यहां पी को भूल जाओ अब तुम्हारे पास सिरफ दो डाइपोल की तरह रह गए दो डाइपोल मूमेंट रह गई दो डाइपोल से रह गए एक कौनची जाइड है पिस विच्टा एक है पी साइन टीटा दो डाेपोल एक वाला जो था उसके मैंने कितने कंपोनेंट करती है सर दो जो कंपर तुम्हें एज़े दो डाइपोल वाली चीजे करनी है कुछ दिगर देखो एपोईंट सर अगर एक डाइपोल एक डाइपोल यहां पर है ऐसा बो पहले सिरफ एक ही डाइपोल था जिसकी डाइपोल मुमेंट थी अब कितने डाइपोल होगे सर दो डाइपोल होगे उन में से एक की डाइपोल मुमेंट क्या हो गई अब दियान से तुनों सर यह डाइपोल देखो फ़र्स्ट वाले के लिए फ़र्स्ट वाला जिसकी डाइपोल मुमेंट क्या है पी पोस्थी इसके लिए इसके लिए पॉइंट कहां लाए कर रहा है इसका नाम कि नाम देते हैं आपके जो और आए पी क्यों पीयों बोल पी ऑम बोल ऑफ दू कुछ भी बोल जो इसके लिए एप्वाइब राएं बच्छे इसकी का लाए में नहीं कर रहा है जिसलान से देखो तुम जिसका माइक ओने और जिसका माइक होने और नो करो कर दिया बच्वाइब चलो पीकोस थीटा है यह 637739 पासपर्ड ही रख दिया इनोने चलो बढ़िया यह पी कोस्थिटा है चलो यह इसके लिए एक्सिस परीला जिस लाइन पर और उसी लाइन पर क्या है पॉइंट तो हम बोल सकते हैं पी कोस्थिटा के लिए एक्सिस प्रइगा कर्राझा कि इसका इसका पूंधा सब्रहेंगा चुन सारोड़े प्रश्या है आ Works petite कि लिए ऊथ यह इखनी रहा anymore ज्यान से एक्सटाइंड के लिए यह प्रपेंडिकुलर बाई सेक्टर है ना तो ए पॉइंट की साइन थीटा के लिए कैसा है सर कौन सी लाइन पर एक्विटोरिय लाइन अब कुछ नहीं करना फॉर्मूला अब यह जो तुम्हारे स्लेबस में वही है जब आर इनके बीच में डिस्टेंस किया है बच्चे सेंट कितनी दूर है अ कितनी दूर है तो यह तुम्हारे उस ही केस में जब रड़म बहुत बढ़ब संवाज में आरा है है यह तैक्षट इपर है यह और डिस्टेंस है अलब इसको एंठेंसान है इसंग प्रइन भी नेगेूं है अर डिस्टेंस यूस्ट लिए फोल्मिला क्या लगता है एक्स जील का प्रकाओ निटो पेकिए पना रख्यू को यहां पर डाईपोर मुमेंट लकिन इसकी दाईपोर मुमेंट कितनी है पी थोड़ी अब अब एक्विटोरियल के लिए तुम बताओ के पिपोन पॉनर्प पॉनर्फ पॉनर्फ यह लेकिन यह पर अब के तो ठीक है आर्की पी ठीक है लेकिन पी किजेगा क्या आजेगा पूंच की डाय पोल मुवंसमेंट्ट इhm से कितने ही औयपण की सिर्गट ऑगई नहीं की वेल्यू क्या है ज्сर एक 152 का मैं तो केपी क्यों सट्राव है on नेप्ट्रि क्या जुद रही हों अब यहांस पर जो ऑगाев की डिरेक्शन देख़ाई इसे एक जिल लाइन पर जो नेट इलेक्रिक फील्ड इीलेक्ट्रिक फील्ड आता था उसकी कुन्से डिरेक्शनर की और शेये हैं यही पर आप करेंगे बाताओ आजो और यहां पर अ यह था किया एगस्यम लइयन ठкийओज मया कि यह था कि जटना दिखरा होगा सस्वार्थ किशे खिल थे किज़ता बताओ लिएवन की तरफ आती थी टरफ आती तुम्हें तइने दिख़रा ह OK यह नहीं दिख रहा है इवन यह इटू यह हमने इस और याद हो तो किसी को याद है ना यह सर याद है क्यों कि तरफ आएगी राइट क्यों कि जो पूइंट है वह किसके पास है सर इसलिए जो नेट इफेक्ट आएगा वह किसका आएगा और सेकिंड चार्ज की एलेक्ट्रिक फिल्ड राइट साइड है लेकिन हर केस में थोड़ी आएगा जब चार्ज इसको उदर रख दूआ पोजिटिव इदर नेगिटिव इदर तो लेफ्ट साइड आजएगा तो मैं ऐसा याद नहीं रखुगा राइटिव इदर लॉन कि लमेंत जा पर कॉंड है याउत जाइट तो सर डाइपोल मुमेंट भी राइट साइड है और जो नेट इलेक्ट्रिक फिल्ड आई है वह भी कौन जी साइड आई ए एक्जियल पॉइंट पर राइट साइड लोग तर एक्जियल पॉइंट के लिए नेट इलेक्ट्रिक फिल्ड किसकी डिरेक्शन में होती है सर डाइपोल बाले डाइपोल मुमेंट की डिरेक्शन क्लियर है क्या इसलिए जब मैंने यहां पर समझाया था तुम्हें कि डाइपोल मुमेंट और इलेक्ट्रिक फिल्ड के बीच में जनरल इस केस में इस केस में क जन्रल लेकिन अभ यहाँ पर जो निकाल है नेक्तिरिक फिल्ट वो दोनों की दिरेक्शन क्या यह देता है तो हम तो यहीं बोलते है कि अपोजित होती है लेकिन जब यहां पर क्यूं आई यहां पर क्या निकाल है हमने तो एक्षियल पोइंट में नेट एलेक्टिरिक फिल्ट ओ राइपॉल मुमें डिरेक्शन सेम रही पे आ जहाए इक विसदिरेक्शन ने डिरेक्शन तो देखो यहां पर बताओ मेंठो को डाइपोल मुमेंट ॉविक्षि एसरियरा रइसाइड अच्छा और अगलेक्टरिकन की जो एसा नियुम अ हो जाएगा नेट इलेक्ट्रिक फिल्ड सर डाइप पोल मुवमेंट के अपोजित होगी अपोजित हैं अपोजित डिरेक्शन क्लियर है क्या यह सबको एक्विटोरियल पर डिप्रेंट अब यही चीज़ यहां पर देखेंगे तो अब हमने अभी हम देखो यह वो रहाई यह रहाँ आपके अच्छ पर के अब दो कंपोनेंट आया हमार पास पी के कौन कौन से सर बताओगे एक बर दुबारा पी कौस्टिक तो आगए पी के तो आगये अब इलेक्ट्रिक फील्ड की दो बाते होई हमार पास एपोइंट पर है कि लिए तो एकजियल के लिए जो वैलिव आई यह वो क्या है डू के पी कोस्टिटा पॉन और क्यूज्ट इसको किसे लिए से लिए रीड से लिए है कि तो क्यंतaka का लिए इक्जियल के लिए एक्जियल की थिटा कहुं सा उता सण उसी डिरेक्षिन और धी यह दो यहां पर डाइपोल मूमेंट की डिरेक्शिन यह ना यह वज् telling ट्रफ आंड और पी साइन थीटा किस तरफ है इस तरफ है तो डाइपोल मुमेंट अगर इधर है तो इलेक्ट्रिक फिल्ट भी कहा होगा सर इलेक्ट्रिक फिल्ट का वह वाला कंपोनेंट जिसकी वैल्यू टू के पी कोस थीटा पॉन आर्की वह इधर आई होगी क्या अगर तुम उसको ट्रांसफर्म कर दोगे तो अधर आए क्लियर है यहां तक क्योंकि एक्ट्रिक फिल्ट और डाइपोल मुमेंट की वैल्यू क्या आती है डिरेक्शन क्या आती है बिल्पुल अब बारी आती है यही चीज़ हम यहां पर भी दिखाते हैं मैं साथ साथ कंपेर कर आ रहा है द और इसकी बात करेंगे एक्ट्रियल इक्साइर अच्छा तो सर डाइपोल मुमेंट अगर इस डिरेक्शन में थो इसकी जो इल्लेक्ट्रिक championship होगे इसके आपनिक तो कहाँ पर होना चाहिए ए पर तो यह पर कुछ आयसी होगी तो यह पनादू कैस तो क्या वैल्यू है इसकी वैल्यू क्या है और के पी साइन खेट अपोना और इनके पीच में एंगल कितना बन रहा हुआ हुआ है यह तो वही बात हो गई एक दो वेक्टर्स हैं एक यह और एक यह दोनों कितने एंगल पर हैं क्या है किसी को यहां तक पहले दिक्क्त कोई शुआ डिरेक्शन के से बताइब में वही दहुत आए एक पॉंट उसके लिए एक पॉंट क्या है सर सर इक वेट घुर्लिव चुबिवाटरियल अच्युवटर्य शुप अच्छव घ्टरियू. जो एक्जियल उसके लिए इलेक्ट्रिक फिल्ड की डिरेक्शन डाइपोल मुवमेंट के बिल्कूल कैसे होती थी से इसकी भी इसकी उसकी बहुत हो जाएगी सर्थ से उसके लिए देख लिए रेड़ वाले की से यहां पर लिख दो और वहां पर क्या लिख दूँ पोजेट पॉसे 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 पीशन तीटा उसके लिए बिल्कूल पॉसेट है उसके लिए मतलब एक्विटोरिल की तरह भी है कर रहे हैं और मैं रेड़ भी यहां पर भी दिखा देता हूं राइट के बीच में एंगल कितना नाइंटेटि तो कुल मिला के मैं यह बोल दूँ क्य तू के पी कोस थीटा अपोन आर क्यूब ये वेक्टर एवन वेक्टर है लेक्टरिक फिल्ड ड्यू टू कौन सी है एक्जियल के लिए और के पी अप्टरिक लिए क्या हो जाएगा एक टूरिक लिए ड़न ये बहुत मुश्किल लगते बच्चों लेकिन बहुत असान चीज तुमने देखा हो पुछ था क्या इसमें ऐसा अब वफ डायग्राम देखो गे ना तुमने बच्चों की तरह लगगा वड़ा क्या था इसमें त अब दो वेक्टर है एक्ष्जियल और इस बीच में अंगल कितना है बच्चे तो मैं राम से निकाल दू मैं असा क्या हो जाएगा एक्ष्जियल का स्कूर्च प्लस इस प्लस टू एक्वेटोरियल इंटू में कोज कितना आजेगा कि इन दोनों का प्लेस करके अंडरूट कर दूना है क्लियर है नहीं जीरो क्यों आया क्योंकि कोस 90 क्या होता है प्लस के पी साइन थीटा पॉन आर क्यूबाइब अच्छा सब्सक्राइब क्योंकि इसक्यों क्योंकि एस्वेहर ना यहां पर यहां पर मैं ऐसे लिख सकता हूं किया ध्यान से देखना के पी अपोन आर क्यूब के स्क्वेर को तो कोमल ले लूं अंदर क्या रहेजएगा तू को स्क्वेर ना अगर बार ले लू तो जाएगा जाएगा ने इसके स्क्वेर से इसका स्क्वेर रूट कैंसल हो जाता है बहुए ऐसे हो गर मालो एका स्क्वेर इसको भार लूब स्क्राइब मतलब क्या होता यह सरता हम आधिया कि प्लjас को जैया किया प्लूटियों के फिंद्व आग चुट में पी कैसा है पि को लिया नाÜ d히 सांगर आघर यहां होता ना ऐसे साइन पी टीटिट है ऐसा हृता तो पिक हो मन ने भाव तो आंगल के साथ हो लेकिन यह एंगल के साथ हो जो रहे है स्वasmज़ना रहा है इसका मसलब किया है पी को मल्टिप्लाइख किया है कोस्टेटशD치 2 को मिलिप्ला कि है कोज्टिटा से सपोस करो और 2 को ही मिलटिप्ला कि है साइन फिटा से मैं यहां पर क्या 2 पोमल नहीं ले सकता गया ऐसे लिग दू धू कोड़ी से अंघल के साथ तो नहीं लेते जे जो अच्छा अब बताओ रफटा फटाफटा कर देते हैं अन्सेर इसको के पीपना रग्यू भेजर अंदर गया रहा जिए फॉर को स्क्वेर थीटा प्लस और स्पेट थेता ग्या जो से अभी पता सो स्पेट थेता क्यों क्या करूँ जोई बाद नहीं सर इसको केपिन वोनार्थ को भाहर लिखो प्लस 3 कोभीटISHटिता प्लस 4 सक्वीर थेता और साथ में कहा सर प्लस है स्कूर तो यह तो क्या हो जाएगा सर वन तो अंदर क्या रहेगा के पी अपॉन आर क्यूब अंडर रूट ओफ फ्री कोर्स स्वेर थीटा प्लस राइट इस इस दा आंसर ओंदा इलेक्ट्रिक्स विल्डाइट था जन्रल पॉइंट क्लियर है क्या सबको अब कुछ भी ऐसा लग रहा हो जो समझ में ना रहा हो इस डागराम को देखके वह मैं से पीछ है कुछ भी ऐसा हो अभी टैंजेंट वाली बात बताऊंगा बाकी सब देखें क्लियर है क्यों सब्सक्राइब क्वेंट है एक्षियल वाला यह पोजिट आया है वह रहा है तर ठीक है अब दियान से देखो वही दो वैक्टर्ज है इनका रिजल्टेंट यहां एगा ना यही कहीं गई यह वेक्टर था इसे बीकिन दोस्ता है लेक्रिक्टर फ़िए ने वेक्टर थे विए इनका रिजटेंट यह आया आर तुम्हें पता ही है इनके बीच में बीच में मैं सही करके बताँ यह दो यह वेक्टर और बीड़े जिख रहे है यहां से कंपेर करें इसनका रिजल्टेंट यहां आता है ना यह सर्ट तो ए और बी के बीच में तो जो भी एंगल हो हम यहां पर एक अल्फा एंगल लिखते थे यहाद होगा 11 प्लास यह सर्ट डिरेक्शन बताने के लिए इसको क्या लिख देते थे फिर डिरेक्शन कैसे बताते थे टेंजेंट अल्फा से याद रहा है यहां पर भी टेंजेंट अल्फा क्या होगा सर्ट एपोन में बी का मेगनिटुड है और्ट यहां पर बेस क्या होगा कैसे बताऊगे कि डरना नहीं है दरना नहीं Yes प्रेत और सब्सक्ति यह फैसी यह और बड़नी कि इसे लिए पड़ें लेक्टर पेखेंडेंग UK इक्वेटोरियल अच्छा इएक्वेटोरियल सर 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 और इनके बीच में जो रिजल्टेंट आया उसको क्या बोला सर जादे बड़ा दिखा दिये चलो कोई बात इनेट मार अब ध्यान से देखना एक बात एक प्रोपर्टी पड़ी थी इंदे वेक्टर की सर वेक्टर को मैं पैरलेल ट्रांसफर कर देखता हूं ना तो उसको मैंग्रीटूड चेंज होगा ना उसकी डिरेक्शन मैंने बस यह हैं जो यह जो समझ सकता है वो तो mathematical समसर सकता है बेश क्या और पिफबेंडी को यह जिसको के लिए कर रहा हूं इसको उठा कर रागल ऑग पैरलेल ट्रांस्फोर्म कीया है 6也可以 is चाहिए सब्सक्राइब एक वी था था तो बता दो प्रपेंडिदीकुलर क्या है और बेस क्या है एक वेट्टॉरियल की अब इसे थे पी साइन फीचा अपन और यूड़ल ट। हुआ है तो इक विटोरियल यह टेंजेंट थीटा भोल दू तेंजेंट अल्फा सौरी किसके एकवल आ रहा है साइन थीटा अपॉन टू को शीटा क्या होता है क्या है थो तो तो अल्फा ओंगे थे निज्चेन्ड इनवर्स हो ठेंग व्युटा जरुटा ने तो कुमार साथ में थोड़ा सा पार्शालिटी कर गया मैंने बीवन वाले में यह बात चुकि हमें ना लास्ट मुमेंट पे कनेक्टिवीटी इशु हो गया तो विचारों की यह बात रह गई तो वो भी है उसको हम फिर कभी करवा देंगे यह बात देखो यह आ गया इलेक्रिक अगर सर मैं यहां पर थीटा की वैल्यू जीरो कुट कर दू आंसर बताना क्या आएगा इस वाइगा इस वाइग यह तो कुन से पुट पर होता है सर एक्षेल वाला है पोस्ट अब 90 पुट कर दू अगर जनरल वाला याद है तो और कोई लर्न करने की जरूरत ही नहीं है जो सर अब देखो थीटा जीरो का मतलब यह डाइपोल जो ऐसे था वो बिल्कुल होरिजोंटल आ जाए और वो पॉइंट उसकी एक्षेल यहां से जुन्दक चा था यह पॉइंट पी था क्या यह प तो अगर फीटा जीरो जाए तो एक्षेल टाली लाइन पर यहां पर तो यह पॉइंट यहां नहीं आजाएगा तो यह पॉइंट पहले यहां था अब यह यहां आ जाएगा ना कौन सी पर आ गया यानि डाइपोल की एक्सिस पर आ गया तो उस केज में एलेक्ट्रिक फिल्ड क्या हो जाएगा अब थीटा को 90 कर दो 90 मतलब यहां आ जाएगा राइट इक्वेटोरियल पर तो इलेक्ट्रिक फिल्ड की वैल्यू के आ जाएगी के पाना क्यों समझ में आ रहा है क्या अंजी यह था हमारे पास यह जाए बीवन वालों के सब थोड़ी सी नाहिन साफी करती मैंने जलती होगी कोई बाते उनको दुबारा से बताएंगे एक चीज रह गई थी कुकि हमारे बीच में गूगल मीट थोड़ा सा परिशान कर ग एक्विटोरियल पॉइंट जनरल पॉइंट कोई दिक्कत नहीं है किसी को बीच में कहीं पर उसके लिए तो फॉमला है ही ना के पी अपॉन आर क्यूग इंटु में वन प्लस को थ्री को स्क्वेर थीटा थीटा की वैल्यू कुछ भी पूट कर दो थीटा 60 डिगरी पूट कि इसलिए उनका सब्सक्राइब चानर संबस्क्राइब है गए तो किसी भी यंगल पर बता सकते के कर दो कि यारखना वह ओर आपर सिर्ट कर दो ने सिर्ट को न जो हमारा एक पॉइंट है वह और से कितने अंगल पर आगा जहां से देखके बोलो पुर्ष ओर एक ही रखता हुआ पहले सोट कुंछी के न अगल पर है देखो देखो द्रेंसे सब्सक्वाँ और सब्सक्राइब करें आप यहां यहां क्या पोला था अभी अभी अप्टा तो सर इलेक्ट्रिक फील्ड होरीजोंटल से कितने एंगल पर होगई अलस थेटा प्लस अल्पा थीटा प्लस अलपा, थीटा प्लस अलपा, कभी-कभी पूछ भी लिया जाए तो बता सकते हैं, डन? सब्सक्राइब कर दोबारा बताना, देखो देखो, अगर वो कोश कोंचेप्चुल में भी पूछ सकता है, ऐसा बोल दे, कि बताओ, जो हमारा डाइपोल है, क्यान सुनना, हमारा डाइपोल है, या पॉइंट बोल दो, पॉइंट जहां पर इलेक्ट्रिक फिल्ट निकान ली है, वो पॉइंट डाइपोल मुवमेंट से, जो डाइपोल मुवमेंट ये पी वाली, होरिजोंटल में आई थी, ये जिसको रिजोल किया है, सब्सक्राइब लेक्ट्रीफ वो हो रिजॉन्टल से कितने एंगल पर हो जाएगी अल्फा मैं प्लस पर अगर वो पूछ ले तो देखो जान से सुनना या बीच में माई को ओन दाती है बूल जाते हैं क्या पढा रहे से हां देखो अगर सुजल कहा है भाई साब बन करो कहा है कहा है मेरे को तो दीखे भी नहीं रहा है तूजिल कुमारे से कुई लेफ्टी हो गया वो उस विचाहरे से वहीं नहीं वह रहा था शायद माई को चलो ठीक है खाहा थे हम भाई हाँ अब मैं पूछ था पी से कितने अंगल पर है सर थीटा पर पी से कितने अंगल पर है थीटा प्लस अब मैं तुमसे पुछ बताओ पॉइंट से इलेक्ट्रिक फिल्ड कितने अंगल पर है उस यह पॉइंट से विचे पास कैसे भी पूछ सकते है बता देंगे ना कि सबीन निकाली अल्फा की बेली तो तुमने निकाली लिए टेंजेंट इनवर्स तैंजेंट थीटा बया से भी थीटा की एवल्युने काल सकते हो तुम थीटा की भी तो निकाल सकते हो नहीं है से 210 अलफा इस इक्वल टू 10 थीटा तो थीटा क्या आजएगा 10 इन्वर्स ओफ 210 अलफा ऐसे निकाल पर ये बड़ा लगता है पोछ है हलो वाई है न थोड़ा सा जा सकते थे हम जा लिए इससे उपर नहीं आएगा कुछ डेरिवेशन में तो पक्की बात है कॉश्चन हम जब पोटेंशल करें उसके बात करी लेंगे इन जब करेंगे बताओ क्लियर है पक्का के पी अपॉन आर क्यूब तो आता है यह साथ में 1 प्लस 3 को स्क्वेर थीटा का रूट आ गया जनरल पॉइंट के लिए और जनरल पॉइंट याद है तो एक्वीटोरियल हो रहा और एक्जियल तो अपने अभी लेन हो जाएगा ओके चले आंगे चलते हैं तो थोड़ा सा मुझे पता लगे जिसको मिल रहे हैं यहां पर रहे हैं आरहे हैं जिसको समझ नहीं आया वो प्लीज मिरसे पूछे क्यों कि आगे जाके चीज़े बहुत मुश्किल होजाती है जो ये चीजे नहीं समझते और वहाँ पर जाकर अगर तुम मिर से पूछो कि सर बताओ डाइपोल का कैसे होगा सिर तो मैं सो जाओगा भई यही पर अमना रहा है फिर मिर से कुछ नहीं होगा क्लियर है तो जिसको ओभी डाउट है उपूछ सकता है कोई डाउट नहीं है चांती नहीं बताओ चले आगे यह सर तो यह बात तो हमारा क्लियर है क्लियर हो गया अब तो टाइम पड़ा है तो आवाओ करते हैं सर अगर तुम्हें यह पॉइंट क्लियर हो जाएगा तो हम थार्ड उब्जक्तिव पर अपने बढ़ जाएंगे और अगर यह पॉइंट क्लियर रही है तो थार्ड पर कैसे बढ़े यह पॉइंट क्या है सर एबल टु डिफ्रेंशियेट नेट फोर्स विद और तो किसी को पता है क्या फोर्स वर्स वर्क में फरक है यह इस एक आदा पेज अड़ कर देता हूं इसमें ताकि हमें टिक्कत ना उलिखने वरना मेरे को यह दिमूब करने पड़ेंगे सब अब तरह आपने पेज अड़ किया कि प्रींशेर बंद कर दो प्रींशेर तो जान दभी तो पेज आइड़ कर पाऊंगा ना वच्छे कि हम अब कि अब कि अब कि अब ड़न कि अब कि अभी जो हम बात करने वाले है वह हमारा उब्जेक्टिव क्या है सब पोर्स विद है तो बताओ क्या फरग लगता है तो और को फोर्स में होती है उसके अंदर हम आर लेते हैं एक तीज आरें टुए है वेरी गुट है मैं पूरा तो नहीं बताऊंगा लेकिन हां फोर्स हम कहां पर लेते हैं बैच्छे किनुट है पूर्स पूर्स को बोलते ना फोर्स को सबन यह पूश किया तो फोर्स यह पूश किया तो फॉर्स यह पूश किया तो फोर्स ले- scrutiny जब;; तो एसे हो रहा हो, जए ऐसे हो रहा हो, हो रहे है ना यह स्वार्थ लगा रहा हो फूर्ष यह अगर यह ही एसे हो जए तो भी अभट से इस ड kimchi प्रिक्रण हम यह जोड़ा है आप तो लिवाले लेकिन पहले हाथ भाला भी आज़ आए भी देगा आप भी आज़गद के तुझ महान को भी जया zar धाने रखता है और आसे रोटेट गिरता है वो गन्री पीश जाता है अर उसका नि मिल trabalho slash more तो वो क्या लगा रहा होता है सर वो ऐसी एक बारस ही होती है सर ऐसी होती है होता ना इसके ऊपर उसको यहां से भी रोटेट करता है और यहां से लिख रहा है ཉडྼག समझ में आ रही है वो भी फोर्स ही लगा रहा होता है लेकिन वह फोर्स क्या है फोर्डिस की अजीब तरीके से लगती है ताकि लीनियर ताकि पिछे तो नहीं होता वो डंडा है कैसे घुमलब कि पर डफनी कि यह रहु है एक्सिस की बात है बिल्कुल है बोलो प्श्यॅ कि रोटेशन हो रहे आपर रोटेशन इंड रहा है तर नि इफेक्ट और रहे सट्सक्शं यहां पर क्यों नहीं होता है यहां पर सारे नट लगे उते हैं ना यह वहले तुमका भी ट्राइखरना बीच में कुछ करके ना बीच में अगर तोड़ा था भी कुछ होल वेगर वहां से कीचिन होशिश करना पड़े मुश्किल होगा त्राय कर लिया है कर लिया न तब ने और कोने से तो बिल्कुल नहीं होगा सी पोइंट से थो बोड़ी मुश्किल से और यह च्छी तो फैर यह से लग रिलेशन से अपर क्या होता है आज नहीं बता हूं पूरा तो बता दूंगा बहुत जैसिक ने शही आंसर दिया बिल्कुल तो का फॉर्मला बता दिया इसे लें से लग रही है लेकिन सब्सक्राइब कर दिख रहा है कि यह कैसा इफेक्ट प्रोड्यूस कर रही है कर नहीं है जो फॉर्स का होता है लीनियर मोशन पर बच टॉर्क का कौन से मोशन में काम आता है रोडेशनल में उसका फॉमुला क्या हो जाता है बच्चो आर इंटू आर पी साइन थेटा आर मतलब फॉर्स को और आर को मल्टिप्लाइ कर दो लेकिन आर फॉर्स के कैसा होना चाहिए पर पेंडिकुलर या और पर पेंडिकुलर भी लिख सकते है आप फॉर्स क्या हो डिस्टेंस के पर पेंडिकुलर इस्टेंस वाली एक्सिस के फॉर्स वाली एक्सिस प्रपेंडिक इसको कैसे लिखते हो जन्रेली यह वाला फूमला यह वाली बात गोलते हैं तो इसको मैं डिफाइन कर देता हूं इट इस दा प्रोड़क्ट ओफोर्स फोर्स एड परपेंडिकुलर डिस्टेंस प्रोम लाइन ओफ एक्षिन ओफ अगर फोर्स यहां लग रही है इसके प्रपेंडिकुलर होना चाहिए हमारा डिस्टेंस और दिख रहा है तब इन दोनों को मल्टिप्लाइ कर सकते हैं अगर मालू है यह मेरी एफ लग रही है बच्चे एफ और यह मेरा डिस्टेंस है आर तो बताओ क्या एफ और को डिसोल करूं तो एफ को करना आसान है एफ को यह जाएगा फ साइन थीटा और यह क्या हो जाएगा अब तुम खुल देख लो कौन से वली पर पेंडिक उदर है एफ साइन थीटा या एफ पोस थीटा अब किसको मेरी प्लेगर दोगे एफ साइन थीटा और आर को इसको यहां पर यहीं पर होगा चलो आओ देखते हैं अब यहां पर बहुत अच्छा लेक्टिर होने वाला है अगर हमार पस टाइम बचा तो इतना पच्छेगा नहीं को लग रहा है कोई बात नहीं तक बने रहे ना जो एंट तक बना रहेगा उसको सारी दूइदाए क्लियर हो अगनै ख्लंड शुक्र में बना में टिस को सबस्राइड को मैंने रखा यह लिकटरली च्रकारण वहां रहे यह दिखुआ संसर्ज मेरे बनाया नहीं सिर्फि है यह यह ठींश मेरे है नहीं हैं से दोचिवाटा इस पेस्धिया यह दिखना इन शो क्या बोलते हो टिल्लक् इमाजने दिखेना इन्विजिवल यह एक और नाम आथकल फेमेज है जोन सिना जोन सिना तुम जोन सिना क्यों बोलते हैं इसा तुम्हें पता जोन सिना कोन है डिवन यह रे रैश्टलर रहे हैं उसका स्लोगन सिना जोन सिना तुम तुम देख भी नहीं पाओगे हैं तो जब आज कल मीम्स मन्ते हैं विछ भी जो चीज नहीं देख रही होती है कि यह सर कि जोंसी नहीं होगे तो समझ रहे हैं ऐसे बोलते हैं तड़ा बद देखा करो मीम बेरागी विद टीन इंफरमेशन सर आप चलो आओ इलेक्ट्रिक फील्ड इसर अच्छ अच्छ अब मैंने यार पर क्या रख दिया सर एक डाइपोल यह एक्स्टेर्नल इलेक्ट्र करेंगेश जोंसी नगी हम लिखा रहें प्रोड एक्ट्रिक बेरिष्ट्ड थिर्ट अच्छ अझत्छ अगम रख देख ले जए तब किसी ने ऐसा किया और मेरा नाम लगाएथ तोर देख ले ना ठीक है ऐल्लेक्ट्रिक फील्ट्स तरिए इस डिरेक्षे हैं उंक्पिति अच्छ अब मैं एक ना डाइपोल रख रहा हूं यह पोजिटिव और अब यह डाइपोल ऐसे रखा वह दिख रहा है कि एक सब्एपोल अचल सब्राइपोल का गार क्या नेगेटिव बॉजिटिव कर सक्षक्याम पॉजिटिव जाएपों मतलब यह-प्र पोसिटिव हो गारेपों पर क्या होग बाताइपि तरह dwarf है न फॉजिटिव सेनेगिटिव रैट तरन कोई यह मत बोल देना कि एसे होगी क्योंकि पॉजिटीव इढ़ा है यह डाइपोल की पीडिवीयद की बात कर रहा है तो कहीं बाहर से हारी है तो बाहर से आदिया ना पोजेटिव इदर होगा नेगेटिम विद रोगा तभी तो यह डिरेक्शन होगी देखते हैं अभी क्या सर इसके उपर फोर्स देखते हैं सब नेगिटिव को पोजिटिव कहा जाना चाहता है तो इस दिर्डेक्शनन ऐसे लगे ही जा इसके उपर पॉजिट निया सब्सक्राइब और यह तो मैंने बोल दिया लेकिन तुम्हें पता है सार इलेक्ट्रिक फी तो चार्ज के उपर एक फोर्स लगाता है उस फोर्स का फोर्मॉला क्या होता है एक इस इक्वल टू क्यू मिल्टिप्लाइबाइब लेकिन तुम्हें तो पता ही है लगता हूं तो उस चार्ज के उन्दर फोर्स लगते है उस फोर्स का फोल्ब्ला होता है क्यों मल्टिप्लाइबाइब तो पर एक डिरेक्शन दे की अगर नेगीटिव ए तो उसके और मों तुम्हें चुपती देख सकते हो लेक्रिक इंदर है तो पोजिटीव महीं वी तो क्या हो जाएगा क्या इसका विक्ति कहना चाहिए अब चाहिए और यह अब इंड अरे रहे बताना मुझे हर्मन और सरीटा करuję कि अब मताएं क्कोई यह कहना चाहता है कर इसका वर और पिसको टू-YEHو जाएगा दोने पर फेजेम में पुल्हीं वे टो डेलो या वर या और या जुम basin ये वै कुण बुल रहे हैं को यो को टोढम है या क्वार को हों यह तो साइन ले लो या किले लो उसकी यहां पर है टो इसके अपोजी तो चार्ज का सका मेगीटीड तो यहां पर सिथा फोर्स समझ में हारा है तो एक फ़र्स इस्थर लगए नेट फोर्स कितनी हो गई जीरो जीरो बट लाइन ओसब्ट लग है औहाँ लाइन ओसफेश्ट मलग है तो Verf 자신ब से एकसीज पर है सेंए आग ल कि अधिन पर लेकिन पॉइंट अलग अलग पैक कर रही है डिरेक्शुन अलग अलग है नेट फोर्स तो जिरो है इसमझे से ये नेटॉर का जाएगी ये नेट कर जाएगी नेट तो लीनियर मोशन तो नहीं होगा अब यह से इसको बनाइंगे यह अगले लगा हूँ शरफ है एसा ता है यह आई इसके ऊपर फोर्स ऐसे लग रही थी और इस पर फोर्स लग रही थी यह नीचे वाला में नेगीटिव लिया था क्या कुछ भी ले सकते हैं वैसे कोई दिक्कत नहीं है नेगिटिव और पोजिटिव ठीक है तो सर मतलब यह अगर यह पहले ऐसे था तो एक फोर्स इसको लेफ्ट की तरफ फिच्री है इसको कहां की तरी है राट की तरी है कोई गन्ने वाले को इमेजिन कर लो गन्ने के जूस के अब थोड़े टाइम बाद फिर इसकी डिरेक्शन ऐसी हो जाएगी क्या कि थोड़ा सा इसा टिल्ट हो जाएगा क्या यह एसा और थोड़ा सा टिल्ट हो जाएगा क्या एसा रोटेट और रहे ना ऐसे थोड़े टाइम बात क्या होगा सरी एसा हो देगा बिल्कुल सीदा दिख रहे है यह सर यह सर यह सर यह सर यह टेंट अधि अधि रहे है दिख रहे हैं यह पहला यह सर यह दूसरा यह तीसरा केस यह चोथा केस बिल्कुल कैसा हो गया होरिजोंटल हो गया क्या यह सर मैं चोथा केस बना रहा हूं चोथा केस अच्छे से बना रहा हूं तो यीवलें'd यूनिफोर्म नहीं दिख रहा ना मेरे वाला तो में टोगे रेस करने क्यों यूनिफॉर्म सुन अब ब chocol जो है पहला कि हमने पीछे बना दिया चो षब मेरा बना रहा है यह अच्छा एक बाद बताओ सिर्फ डाइपोर मुवमेंट की डिरेक्शन क्या होती थी यह वाली राइट साइड है क्या है यह बात याद रखना भी बताऊंगा एक तो पहले हम इसका फॉमला तो ड्राइब कर लें इतना गूंगे जा रहे हो तो और का फॉमला क्या होता है आर क्रोस यह आर और एफ का मल्टिप्लिकेशन करा है यह ना फॉमले पर आते हैं पहले है समझना यह गाइस यह रोटेट हुआ है रोटेट एसा हुआ कि फाइनल में जो डोटेशन हुए इसकी अचा अब इसके बाद कोिफोर्स लग रही होगी सब्सक्राइब कोई फॉर्स लग रही होगी यहां पर पोजिटिव कहा जाना चाहथा था नेगटीव नेगटीव पोच गया नेगिटिव का जाना चाहिए था अब फोर्स लग रही है क्या कोई यहां पर आके रूप ऐसी स्टेबल होगा बढ़ी यहां पर छोड़ दिया था मैंने अपने आप एलेक्टरिक फिल्ड में तो यह अपने आप रोटेटों के ऐसी हो गया किसकी डिरेक्शन में अलाइंः हो गया देखो एकस्टर्णल एक्सटर्नल acquired की दिरेक्शन में मतलब अगर तुम डाइपोड को कैसे मर्जी चोड दो एवह अपने आपको कैसे कर देगा एकस्टर्नल की डिरेक्शन में अलाइन कर देगा पॉर एक्जम्पल अगर ये नेगिटिव चार्ज है मेरा ये पोजिटिव चार्ज है मैं बोल रहा हूं कुछ भी बिनार देख एक इलेक्रिक फिल्ड ऐसे है तो बताओ इसका पोजिटिव यहोगा एलेक्रिव नेगिटिव यह होगा तो पड़ताओ डाइपल कैसा लाइन ह एक्सटरनल लेक्ट्रिक फील्ड की डिरेक्शन में अपने आपको लाइन कर लेगा नहीं और जो जिसको समय आ रहा है वो ऐसे देखो नेगिटिव कहां ट्रेक्ट करता है पॉजिटिव की तरफ पॉजिटिव कहां जाता है नेगिटिव की तरफ ऐसे घूमेगा आपको करते हो दिशाय आपके वह ओपने Daipole movement की डिरेक्शन को का मतलब daip Sensu по अलाइन हो जाता लाइन हो जाता है किसकी डिरेक्षमें एक्सिता जूGB करते हे ले बच्चे लेफ्ट कैसे हो गई ताइम हो गया गया मारा यार दो मिनट फाल तो नहीं रुखते बाई साथ दो मिनट फाल तुम लग्यों कि सब्सक्राइब कल मैं पढ़ा दूँ आग देख दो मिनट नहीं रुखे डाइपोल अलाइन हो जाता है बच्चे एक्स्टर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की डिरेक्शन में तो अब तुम्हें पता चल रहा है कि अगर एक डाइपोल को मैं सर रख दू एक्स्टर्नल इलेक्रिक फील्ड में तो तुम डाइपोल को खुलाच खुलाच और अपने अब घूमता रहेगा कब तक घूमता रहेगा जब तक वह एक्स्टर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड उसी डिरेक्शन में मैंने डाइपोल रख दिया तो बताओ डाइपोल कहां घूमेगा तुम क्या होगे खाड़ा रहेगा वहीं रहेगा तू घूमजाए डाइपोल तो वहीं रहेगा समझ में आ रहा है क्या years sir उतना सा यह गूमनाई से हमें क्या ऐदा हूँ किसका तुम को याद है मैंने 11 पे लेक्ट्र लिया था ये आदी मानव कहानी सुनाई थी है ना तो हम कोई भी काम ऐसा नहीं करती जिसमें मारा फायदा है ना हम बहुत ही लालची इंसान होते हैं इंसान बहुत ही क्या होते हैं लालची जो अपने गले अपनी मुसीबत को हम करने के लिए उसने क्या कर दिया था अपना जो भार है किसके उपर रख दिया था सारा याद आगया ना तो वह बंदा कुछ सो करेगा तो वह सोच समत्की करेगा ना तो इससे बहुत सारी डिवाइस इस भी बन सकती है बच्छे रोटेट करवाना किसी पर पूरी कि डीक्रींट में तो काम हाइंगे उसके एक योगी सब और लकीन कोई ऐसा नींसी कोई अप्लीकेशन नहीत है पूरी नहीं है तो इसकी अप्लीकेशन नहीं लेकिन कोई ऐसा फिनोमेना होई नहीं सकता जिसकी कोई अप्लिकेशन ना मैंने तुम्हें पहले बताया इंसान बहुत ही ग्रीडी बंदा होता ना ग्रीडी भी नहीं बोलो वेलफेर बोल देते हैं उसको हुमें वेलफेर के लिए ना कि दिमाग लगाओ हर चीद की कोई ना कोई अप्लिकेशन होती है समझ में आया कि फॉर्स लगती है फॉर्स के बारे में पता चला तोर्क के बारे में पता लगा सर रोटेट हो सकता है एक चार्ज पार्टिकल समझ में आ रहा है यह सर डाइपोल सोरी डाइपोल रोटेट हो स सब्सक्राइब एक मैगनेट को ही मैगनेटिक डाइपोल बोलते हैं जिसके अंदर नोर्थ पोल भी होता है और साउथ पोल होता है इनको रोटेट करने से क्या चेंज होगा सर फ्लक्स चेंज होता है हाने फ्लक्स मतलब और मेंगनेटिक टीक या कुछ भी फ्लक्स के अंदर हीढ्या खल परखें तौन किसको इंद्यूस कर सकते हैं की सभाइ और को मैंक्री इस हां खुटर फ्लक्स को च्रेंग ho प्रवागी एलेक्रिसीटी के पिछे रहे हैं प्लक्स का चेंज हो रहा है किसके कारण इनके रोटेशन की कारण डाइपोल भी उसके इसका थोड़ा सा हिस्सा है टोर्क भी कुंसे आजाता है उसके इंदर फ्लक्स का फोमला यह बनता है हमारे पास ने टीका पी एकोस थीटा है उसके अंदर फीटा मतलब क्या होता है रोटेट होना फीटा चेंज हो रहा है तो फ्लक्स चेंज हो यह बहुत चीज़े हैं अगे समझ में आ रहा है तो याद रखना इस बात को चलो भई आज के लिए हम करते हैं हम तो चार मिनिट और पढ़ाते बटी हमारे जो सब्सान होगा ना तभी पता लगेगा इनको आज तो नहीं करते चलो कोई बात में इनको बोले रहे से कल कि हम द्याग के बढ़ा दिया है है ऐसे बोले इनको शाने हो तुम भी है ना पंच्वल हो है ना अभी पंच्वल का आया तीन मिनिट पढ़े आ है साड़े आड़ ब आगा सोरी बई सोरी चलो चलो टीक है भाइब लगें लगें